यह देखे गाइज यम्मी टेस्टी रोटी का नास्ता बहुत टेस्टी यम्मी है और रखी हुई रोटियों से हमने बनाया है आप चाहें तो इसके परताजी रोटियां भी ले सकते हैं तो देखें कितना टेस्टी है तो हलो एवरिवन आप सब का स्वागत है हमारी यूट्य पानी एट करके इनको एक सिटी लगा कर लिया है और मिक्सियर जायर में हम ग्राइड करेंगे इसको काई हमारे यह लाइट की थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है इसलिए जब हमें टाइम मिलता है तो हम ग्राइंड वरा करके रख लेते हैं फिर वीडियो बनाते हैं तो यह सकते हैं इसमें हमने ले लिए हैं दो से तीन मिरच हरी मिरच और एक इंच अद्रक का टुकड़ा तो यह सारा हम एक महीं डाल कर पेस्ट बना लेंगे तो चलिए तो यह देखिए जिससे बहुत टेस्टी बहुत यम्मी नास्ता बनता है प्रोटीन यूक्त होता है तो यह देखिए हमने पेस्ट बना लिया है मगर अभी बिल्कुल सूखा है हमने पानी का इस्तमाल पहले ना करें वरना ऐसा होता है न कि हमारे पेस्ट में पानी ज्याद सूखा लग रहा है तो थोड़ा सा और पानी एड़ करेंगे तो इस बैटर में लगबग 4 से 5 स्पून के करी पानी एड़ हो जाएगा तो यह देखिए इस तरह से लिंक डिस्कॉप्शन बॉक्स में आप लोग देख सकते हैं हल्दी पाउडर कलर के लिए यह हमारा है धनिया पाउडर हींग स्वाद के नुसार और यह अजवाइन क्योंकि अजवाइन हमारी टेस्ट बढ़ाती है और यह रहा अमचुर पाउडर नमक टेस्ट के नुसार त यह देखे इसको मिलाएं गे और यह बहुत हेल्दी होता है जो कि बच्चों के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होता है तो यह देखिए इस तरह से पानी आट कर लिए उन्हें बताया है कि हमें चार से पांच स्पून के गरी पानी लग जाता है क्योंकि हमें बैटर ऐसा अगर रोटी या ब्रेट पर चिपकाते हैं तो यह बैटर चिपकना चाहिए इससे आप ब्रेट का भी नास्ता बना सकते हैं ब्रेट की स्लाइस पर भी यह चिपका करके ऐसे जैसे हम रोटियों को इसमें भूनेंगे या रोटियों को फ्राइ करेंगे बस वैसे ही आप ब् चिपका सकते हैं तो यह देखे गाई हमारा हो चुका अच्छे से चाहें तो हम ऐसे दूसरी रोटी उपर से चिपका करके सेख लें लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे हम अपना अलग से दूसरी रोटी बनाएं तो देखे दोनों रोटियां तयार हो चुकी तवे को हम फ्लेम पर रख देंगे और लगाएंगे ओयल अच्छे से और इस तरह से हम लगा देंगे सब तरब से ओयल तो अब हम इस पर सेखेंगे अपनी रोटियां तो देखिए कैसे एकदम से टेस्टी यम्मी नास्ता बना के तयार करेंगे इसका यह देखिए जिस तरह स आप शाल्ट के पलट country हम ने रग दिया है तो जिस तरफ से हमने बेटर लगाया था उसी तरफ से रोटी को पहले चुपका देंगे और शाल से क्रिस्पी होने तक सेख लेंगे तो यह देख सकते हैं हमारी रोटी का बेटर अच्छे से सिख गया है और एक बात आइस देख सक तो जिससे की रोटी के अंदर की जो गया से वह बाहर निकल जाएगी और हमाई रोटी फूल लेगी नहीं तो इसको हम ऐसे ही आप उलटते पलटते सेख लेंगे क्रिस्पी क्रिस्पी होने तो कि बच्छों को क्रिस्पी बहुत चीज अच्छे लगती है इस वजह से तो यह अच्छे से शेख लेंगे तो जब फूलने लगे रोटी बस प्रिक कर दीजिए हो जाएगा तो यह देखे अच्छे से सीख चुकी है और आप इसे हम हटा करके अलग रख लेंगे और दूसरी रोटी को भी इसी तरह से हम सेख कर तयार करेंगे तो यह देख सकते हैं उसी एतना यम्मी नाशता गाहिज एक नास्ता बनने में लग लग 10 मिंट लगता है क्रिस्पी होता है तो यह देखे बन करते हैं तो चलिए इनको हम करते नाइफ के साथ कर देंगे,क्जा पिजा कटर से भी एड़ सकते हैं एक बात और हैं नुआ कमें के साथ कर सकते हैं तो टेमाटो जैम के साथ देशाथ नान यदि वृ credit prior हे उखिचर देशॅ स அमजमें या सेजवां सोस के सार्ट स express कर सकते हैं तो बहुत टेस्टी बहुत यमई लगता है हमारा ये नास्ता तो एक बात और वाइज ये आप नाजसा क्रिस्पी रहता है तो ये बच्चों के लिए टिफिन बॉक्स के लिए भी बहुत अच्छी रेस्पी है तो आप लोग अगर ये रेस्पी हुमारी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और और आगे आपके लोग के लिए क्या क्या रेस्पी ले के आए तो उसकी कमेंट जरूर करेगा थेंक्यू बबाए